Hello everyone, welcome to M S study JH. आज मैं क्लास आठवीं का विज्ञान का चैप्टर फोर का विद्युत रासायनिक प्रभाव का कुछ वैकल्पिक प्रश्न लेकर आया है। तो चलिए दोस्तों, आप मेरे साथ में इस प्रश्न को जवाब देंगे। तो शुरू करते हैं।
विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव, chemical effect of electric current का कुछ वैकल्पिक प्रश्न। तो शुरू करते हैं विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव का कुछ वैकल्पिक प्रश्न का। पहला प्रश्न तो लिखा हुआ है, पहला प्रश्न, विद्युत धारा क्या उत्पन्न करता है? मतलब विद्युत धारा क्या उत्पन्न करता है? तो इसका आंसर बताइए, विद्युत धारा क्या उत्पन्न करता है? तो इसका सही आंसर होगा ऊष्मीय, चुंबकीय एवं रासायनिक प्रभाव। ऊष्मीय, चुंबकीय और रासायनिक प्रभाव उत्पन्न करता है विद्युत धारा ना। अगला प्रश्न है दूसरा, कौन सा घोल विद्युत का अच्छा चालक है? कौन सा घोल विद्युत का अच्छा चालक है? तो इसका क्या आंसर होगा? कौन सा घोल विद्युत का अच्छा चालक है? तो इसका सही आंसर होगा सल्फ्यूरिक अम्ल या नींबू का रस। ये घोल ऐसे विद्युत का अच्छा चालक है। अगला प्रश्न है तीसरा, कौन सा धातु है जिसे विद्युत लेपन के द्वारा किसी वस्तु की चमक को बढ़ाया जा सकता है? मतलब कौन सा धातु है जिसे विद्युत लेपन के द्वारा किसी वस्तु की चमक को बढ़ाया जा सकता है? मतलब किसी वस्तु को चमकदार बनाया जा सकता है। तो इसका क्या आंसर होगा? तो इसका सही आंसर होगा क्रोमियम। क्रोमियम धातु को ऐसे विद्युत लेपन के द्वारा किसी वस्तु को चमक को बढ़ाया जा सकता है। अगला प्रश्न है चौथा, जब कॉपर सल्फेट विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो बैटरी के कौन से टर्मिनल से संयोजित प्लेट पर कॉपर निक्षेपित होता है? मतलब जब कॉपर सल्फेट विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो बैटरी के कौन से टर्मिनल से संयोजित प्लेट पर कॉपर निक्षेपित होता है? तो इसका क्या आंसर होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऋण। ऋण टर्मिनल पर है संयोजित प्लेट पर कॉपर निक्षेपित होता है। अगला प्रश्न है पांचवा, विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर इच्छित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? मतलब विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर इच्छित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा विद्युत लेपन। क्या होगा? विद्युत लेपन। मतलब विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर इच्छित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को विद्युत लेपन कहते हैं। अगला प्रश्न है छठा, लिखा हुआ है एलईडी का विस्तार रूप क्या है? एलईडी का विस्तार रूप क्या है, मतलब एलईडी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका आंसर बताइए, एलईडी का विस्तार रूप क्या है? तो इसका सही आंसर होगा प्रकाश उत्सर्जक डायोड। क्या बोलते हैं? प्रकाश उत्सर्जक डायोड, अंग्रेजी में लाइट एमिटिंग डायोड कहते हैं। तो एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? लाइट एमिटिंग डायोड, हिंदी में प्रकाश उत्सर्जक डायोड। इसी प्रकार सातवां प्रश्न, सीएफएल का विस्तार रूप क्या है? मतलब सीएफएल का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका क्या आंसर होगा? सीएफएल का विस्तार रूप, तो इसका सही आंसर होगा सहंत प्रदीप्त लैम्प। क्या बोलेंगे? सहंत प्रदीप्त लैम्प, अंग्रेजी में कंपैक्ट फ्लोरेसेंट लैम्प। इसी प्रकार अगला प्रश्न आठवां, पदार्थ जो विद्युत धारा का दुर्बल चालन करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? मतलब जो पदार्थ विद्युत धारा का दुर्बल चालन करते हैं, मतलब कम चालन करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा हीन चालक। क्या होगा? हीन चालक, जिस पर विद्युत धारा कम प्रवाहित होगा तो उसे क्या कहेंगे? हीन चालक कहेंगे। इसी प्रकार नौवां प्रश्न, सीएफएल में क्या होता है? मतलब सीएफएल में क्या रहता है, क्या होता है? तो इसका क्या होगा आंसर? तो इसका आंसर होगा पारा। ठीक ना, सीएफएल में क्या होता है? पारा होता है। इसी प्रकार दसवां प्रश्न, विद्युत अपघटन द्वारा ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन गैस का परीक्षण कौन किए थे और कब? मतलब विद्युत अपघटन द्वारा किसी ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन गैस का परीक्षण कौन किए थे और कब? तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। तो इसका सही आंसर होगा विलियम निकलसन ने, जो सन 1800 ईस्वी में परीक्षण किए थे विद्युत अपघटन द्वारा ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन गैस का। इसी प्रकार अगला प्रश्न है ग्यारहवां, आसुत जल विद्युत का चालन करता है? आसुत जल विद्युत का चालन करता है, तो इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा सही नहीं, आसुत जल विद्युत का चालन नहीं करता है। अगला प्रश्न है बारहवां, जब चालक विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो विलयन के रंग में परिवर्तन होता है, ये क्या संकेत करता है? मतलब जब चालक विलयन में जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो विलयन के रंग में बदलाव होता है, मतलब विलयन के रंग में बदल जाता है, तो ये बदलना ही ये क्या संकेत करता है? तो बताइए इसका क्या आंसर होगा?
तो इसका सही आंसर होगा विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव। जो विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव के कारण से ही विलयन के रंग में परिवर्तन होता है, बदलाव होता है, जब विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब। इसी प्रकार अगला प्रश्न है तेरहवां, लोहे के पुलों को जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? मतलब लोहे के पुल को जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो इसका सही आंसर होगा जिंक। क्या होगा? जिंक। जो लोहे के ऊपर मतलब परत है चढ़ा दिया जाता है, मतलब विद्युत लेपन किया जाता है जिंक का, ठीक ना। लोहे के पुलों को जंग से बचाने के लिए जिंक धातु का विद्युत लेपन किया जाता है। अगला प्रश्न है चौदहवां, कौन सा बल्ब कमजोर विद्युत धारा प्रवाहित होने पर भी दीप्त होता है? कौन सा बल्ब कमजोर विद्युत धारा प्रवाहित होने पर भी मतलब दीप्त होता है, मतलब जल जाता है ना। तो इसका क्या आंसर होगा? तो इसका सही आंसर होगा एलईडी। क्या होगा? एलईडी। जो कमजोर विद्युत धारा मतलब कम विद्युत धारा प्रवाहित होने पर भी दीप्त होता है, ठीक ना। तो कौन सा है इसका सही आंसर? एलईडी। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। और आप मेरे यूट्यूब चैनल में अभी तक नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर subscribe करें। धन्यवाद।